Hello everyone and welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल, जो कि क्लास ट्वेल्थ का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे बहुत सारे क्वेश्चंस, डेरिवेशंस पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं और समझते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल। ठीक है, इलेक्ट्रिक डाइपोल को हम समझेंगे अच्छी तरीके से। ठीक है, आइए बात करते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल के ऊपर। इलेक्ट्रिक डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक है, इलेक्ट्रिक डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल होता क्या है बेसिकली? इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है, है ना, इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है जैसे मान लीजिए कि ये एक्चुअली में सिस्टम है, एक हमने यहाँ प्लस चार्ज डाल दिया, ठीक है, और एक हमने माइनस चार्ज डाल दिया, ये Q1 है और ये Q2 है। तो Q1 और Q2, Q1 is equal to है किसके? Q2 के। कैसे? तो मैग्नीट्यूड वाइज, मैग्नीट्यूड वाइज दोनों आपस में इक्वल है, लेकिन साइन वाइज अगर हम देखें तो Q1 है पॉजिटिव, Q1 है पॉजिटिव चार्ज और Q2 क्या है? <coughs> Q2 है निगेटिव चार्ज, और दोनों के बीच की कुछ ना कुछ दूरी है जिसे हम कहते हैं 2a। तो ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम को ही हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रिक डाइपोल। ठीक है, इस सिस्टम को क्या कहते हैं? ELECTRIC DIPOLE। अब इस इलेक्ट्रिक डाइपोल को, मतलब अगर हम इसका डेफिनेशन लिखना चाहें तो डेफिनेशन लिख सकते हैं कि electric dipole, it is the system of, it is the system of, it is the system of equal and opposite charge, it is the system of equal and, it is the system of equal and opposite charge. ठीक है, it is the system of equal and opposite charge separated by a small distance, separated by, separated by a small distance, separated by a small distance, ठीक है, <coughs> separated by a small distance. ठीक है, अब अगर हम बात करें कि मैग्नीट्यूड ऑफ डाइपोल क्या होना चाहिए, तो मैग्नीट्यूड ऑफ डाइपोल को कहते हैं electric dipole moment. Magnitude of dipole, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ डाइपोल क्या कहलाता है? मैग्नीट्यूड ऑफ डाइपोल कहलाता है डाइपोल मोमेंट। या डाइपोल मोमेंट क्या है? तो it gives magnitude of dipole. ठीक है, dipole moment, magnitude of dipole क्या है? तो डाइपोल मोमेंट। ठीक है, magnitude of dipole is dipole moment. अब ध्यान से समझते हैं, कि डाइपोल मोमेंट होगा क्या। तो डाइपोल मोमेंट होता है, <coughs> इसे दिखाते हैं हम लोग P से, ठीक है, इसे हम किससे दिखाते हैं, P से, और ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी है। तो P is equal to क्या होगा, ठीक है, P is equal to क्या होगा, तो P is equal to होता है charge into separation, charge into separation, ठीक है, चार्ज इनटू सेपरेशन। दो में से कोई भी चार्ज ले लो आप, ठीक है, दो में से कोई भी चार्ज ले लो, Q1 Q2 कोई भी, क्योंकि दोनों ही मैग्नीट्यूड वाइज इक्वल है, तो <coughs> दोनों ही मैग्नीट्यूड वाइज इक्वल है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसे इज इक्वल टू क्यू के बराबर कर लीजिए, ठीक है, और क्यू के बराबर जब आप कर लीजिएगा तो चार्ज की वैल्यू क्या पुट करनी होगी, क्यू, और सेपरेशन कितना है, दोनों के बीच की सेपरेशन टू ए, ठीक है। तो ये आ गया आपका ELECTRIC DIPOLE MOMENT का फॉर्मूला, ELECTRIC DIPOLE MOMENT का फॉर्मूला आ गया। अब ELECTRIC DIPOLE MOMENT का फॉर्मूला हमने समझ लिया, इलेक्ट्रिक डाइपोल समझ लिया, अब <coughs> इलेक्ट्रिक डाइपोल के फिगर को हमने समझ लिया। अब हम लोग बात करते हैं कि आइडियल डाइपोल किसे कहते हैं या इसका एसआई यूनिट क्या है, ठीक है, इसका एसआई यूनिट क्या है। तो हमने अभी समझा P is equal to Q into two A, ठीक है, इसका एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, तो इट्स एसआई यूनिट आपको पता होगा, एसआई यूनिट निकालना आसान है, चार्ज का होता है कुलम और ये डिस्टेंस है तो इसे लिखेंगे मीटर, तो कुलम मीटर, बहुत बच्चे इसे सेंटीमीटर समझकर कंफ्यूज हो जाते हैं, सेंटीमीटर समझकर कंफ्यूज नहीं होना है आपको, कुलम मीटर होगा, ठीक है, it's SI unit is coulomb metre, ठीक है। अगर सीजीएस यूनिट की बात करें तो सीजीएस यूनिट क्या हो जाएगा, तो सीजीएस यूनिट हो जाएगा, CG unit, CGS unit is electrostatic unit, और मीटर का क्या हो जाएगा, <coughs> सेंटीमीटर, ठीक है। ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, ये कैसा क्वांटिटी है, तो ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो it is, it is vector quantity, ठीक है, इट इज वेक्टर क्वांटिटी। अब जब ये वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन किधर होगा, तो इसका डायरेक्शन होता है negative to positive, its direction is, its direction is negative to, its direction is negative to positive, ठीक है, इसका डायरेक्शन किधर से किधर होगा, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। अब हम बात करते हैं आइडियल डाइपोल को, अब हम बात करते हैं आइडियल डाइपोल के बारे में कि आइडियल डाइपोल होता क्या है। तो आइडियल डाइपोल, <coughs> आइडियल डाइपोल, ठीक है, आइडियल डाइपोल, आइडियल डाइपोल क्या है, तो आइडियल डाइपोल आपको पता होगा, जब मान लीजिए P है, P बराबर क्या है, Q into two A, तो इसमें हम एक काम करते हैं, क्या काम करते हैं, इस वाले हिस्से को रखते हैं कांस्टेंट, ठीक है, इस वाले हिस्से को रखते हैं कांस्टेंट, चार्ज को हम क्या करेंगे, इंक्रीज करते चले जाएंगे, चार्ज को हम क्या करेंगे, इंक्रीज करते चले जाएंगे, और टू ए को क्या करेंगे, डिक्रीज करते चले जाएंगे। Then what we get is called, ऐसा करने के बाद then what we get is called, then what we get is called, then what we get is called <coughs> ideal dipole, आइडियल डाइपोल, तब जो हमें चीज मिलती है उसे क्या कहते हैं, आइडियल डाइपोल कहते हैं। तो ये हमने उसके बाद एक पॉइंट और है डाइपोल फील्ड, ठीक है। डाइपोल फील्ड किसे कहते हैं, तो ध्यान से देख लेते हैं उसे भी, डाइपोल फील्ड, ठीक है। डाइपोल फील्ड की बात करें अगर, ठीक है, डाइपोल फील्ड, ठीक है, डाइपोल फील्ड क्या है, तो it is the field, it is the field, ठीक है। डाइपोल फील्ड की अगर हम बात करें तो it is the field, it is the field near, ठीक है, नियर एन ELECTRIC DIPOLE, या it is the field around, ठीक है, it is the field around, it is the field around, it is the field around a charge, sorry charge नहीं, dipole, it is the field around an ELECTRIC DIPOLE, ELECTRIC DIPOLE। तो हम क्या कहेंगे उसे, डाइपोल फील्ड कहेंगे। हम क्या कहेंगे उसे, डाइपोल फील्ड कहेंगे। अब कुछ और टर्म्स है जो डाइपोल से रिलेटेड है, उसे भी समझ लेते हैं, ठीक है। डाइपोल से रिलेटेड कुछ टर्म्स और हम समझ लेते हैं, वो क्या है, तो ध्यान से देखिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये हमारा डाइपोल है, ELECTRIC DIPOLE, ये प्लस है और ये माइनस है, इसे एक लाइन ने जोड़ रखा है, ठीक है, एक लाइन ने इसे जोड़ रखा है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है, टू ए, ठीक है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है, टू ए। अब ध्यान से देखिए अगर, तो ये मिड पॉइंट, ठीक है, इसे हम कहेंगे centre of the dipole, centre of the dipole, centre of the dipole, ठीक है, क्या कहेंगे इसे, सेंटर ऑफ द डाइपोल, ठीक है। अब इस मिड पॉइंट से अगर कोई लाइन ऊपर ड्रॉ की जाए, मतलब यहाँ से एक परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है, हमने इस लाइन से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब इस लाइन पर, इस लाइन पर <coughs> इसको कहते हैं, ठीक है, इस, इसको कहते हैं, इसे, इसका नाम है, ठीक है, इसका नाम है इक्वेटोरियल लाइन, इक्वेटोरियल लाइन, ठीक है, इसका नाम क्या है, इक्वेटोरियल लाइन, इसका नाम है इक्वेटोरियल लाइन। अब इस लाइन पर कोई भी पॉइंट रख दी जाए, कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट, ये इन सब पॉइंट के नाम होंगे, इस सब पॉइंट के नाम होंगे, ठीक है, इस सब पॉइंट के नाम होंगे equatorial point, equatorial, equatorial point, इस सब का नाम क्या होगा, इक्वेटोरियल पॉइंट। बात समझ में आ रही है? इक्वेटोरियल पॉइंट, जित कोई भी, कोई भी पॉइंट ले लीजिए आप, ये सब का सब क्या कहलाएगा? <coughs> इक्वेटोरियल पॉइंट कहलाएगा। लेकिन अगर मान लेते हैं, ठीक है, अगर मान लीजिए हमने क्या किया, इस वाले लाइन पर, इस वाले लाइन पर, ये, ये वाली लाइन, ठीक है, ये वाली लाइन, इस लाइन पर कोई भी पॉइंट अगर हम लें, ठीक है, इस पॉइंट पर अगर हम कोई भी पॉइंट लें, ये, ये, इधर, इधर कोई भी पॉइंट ले, तो इस पॉइंट का नाम, इस लाइन को कहेंगे एक्सियल लाइन, एक्सियल लाइन, ठीक है, और पॉइंट्स को कहेंगे एक्सियल पॉइंट। जो पॉइंट होगा उसे कहेंगे हम एक्सियल पॉइंट। अच्छा सर, ये इक्वेटोरियल पॉइंट और एक्सियल पॉइंट क्यों बता रहे हैं? इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अब हम इसके बाद, है ना, इसके लिए क्या काम करेंगे, इसके लिए हम काम करेंगे एक्चुअली में, ठीक है, इसके लिए हम काम करेंगे एक्चुअली में कि हम इस दोनों पॉइंट पर, ठीक है, दोनों पॉइंट पर हम क्या क्या फाइंड करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करेंगे एक्सियल पर और इक्वेटोरियल पर, डेरिवेशन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूछता है बोर्ड में, और इसका रिजल्ट यूज करते हैं हम लोग बहुत सारी चीजों के लिए, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड ई वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, ठीक है, ई वेक्टर निकालेंगे इक्वेटोरियल पर और एक्सियल पर। उसके बाद हम पोटेंशियल निकालेंगे, ठीक है, हम क्या निकालेंगे, पोटेंशियल निकालेंगे, कहां पर, एक्सियल पर और, ठीक है, एक्सियल पर निकालेंगे, और उसके बाद क्या निकालेंगे, है ना, इक्वेटोरियल पॉइंट पर निकालेंगे। तो इसके फॉर्मूलाज आते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड के भी दो फॉर्मूला, एक एक्सियल के लिए, इक्वेटोरियल के लिए, पोटेंशियल का भी दो फॉर्मूला, एक इक्वेटोरियल और एक्सियल के लिए। तो <coughs> इस तरह से हम फॉर्मूला डिराइव करेंगे। ये डाइपोल के बेसिक्स है, ठीक है। इसके नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे इसके डेरिवेशन के ऊपर कि एक्सियल पॉइंट का फॉर्मूला किस तरह से डिराइव किया जाता है, इक्वेटोरियल पॉइंट का फॉर्मूला किस तरह से डिराइव किया जाता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ बने रहने के लिए। Thank you everyone, keep watching, keep supporting.